आप सभी को पता है कि हमारे कल्याण के लिए पूर्व सैनिकों की आवाज़ को बुलंद करने के उद्देश्य से कुछ समय से हम विभिन्न पूर्व सैनिकों के संगठनों, मंचों, फ्रंट्स और फेडरेशन को एक मंच पर लाने का प्रयास कर रहे हैं। मुझे ये सूचित करते हुए प्रसन्नता है कि इस विषय के अंदर हम काफ़ी आगे बढ़े हैं। कल दिनांक 7 जनवरी 2024 को रेवाड़ी के अंदर करीब 11 बड़े बड़े फ्रंट्स और एसोसिएशंस का मीटिंग संपन्न हुआ, जिसके अंदर विभिन्न संगठनों ने ऑनलाइन और ऑनलाइन प्रेजेंट होकर के अपनी सहभागिता निभाई। मीटिंग बहुत ही अनुशासित तरीके से और सौहार्दपूर्ण वातावरण में संपन्न हुई, जो एक इस चीज़ का परिचायक था कि पूर्वसैनिक वास्तव में ही डिसिप्लिन्ड सेगमेंट से ताल्लुकात रखते हैं। साथियों, जैसा कि काफ़ी टाइम से चल रहा था कि हमको एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बना करके उसको फाइनल करना चाहिए, और ये खुशी का बात है कि कल सभी ने एक स्वर से सर्वसम्मति के साथ में जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया उसको अनुमोदित किया और हमारे इस संगठन का नाम रखा गया दिग्गज वीरांगना महासंघ। और साथियों, इस संघ को चलाने के लिए कोई इंडिविजुअल प्रेसिडेंट नहीं होगा, बल्कि इन्हीं संगठनों से एक एक नाम मांग करके और 11 या 21 आदमियों का एक गवर्निंग बॉडी पर फॉर्म किया जाएगा, बनाया जाएगा, वो ही इस महासंघ का संचालन करेंगे। और इसके लिए मैं जितने भी महासंघों ने कल हिस्सा लिया उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेहरबानी करके आज या कल के अंदर ही आप अपने अपने महासंघ फ्रंट से एक एक ऐसे व्यक्ति का नाम दीजिए जो गवर्निंग बॉडी का हिस्सा रहेगा और आगे से इसका संचालन करेंगे, और जहां तक हो सके वो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड होल्डर हो, ऐसी आपसे गुजारिश है। साथियों, कल इसके साथ एक चीज़ पे और भी सहमति बनी कि अभी हमको जल्दी ही ग्राउंड पे आकर के इस महासंघ की एक्टिविटीज को दिखाना पड़ेगा और इसके लिए विभिन्न प्रकार के विचार आए हैं। जैसे ही गवर्निंग बॉडी मिल जाती है, ये अंतिम निर्णय लेकर के और ग्राउंड के अंदर आप सभी को दिखाई देंगे। और आप सभी से आग्रह रहेगा कि उस अभियान में, उस मूवमेंट में, चाहे वो जिला स्तर पे की जाएगी, राज्य स्तर पे की जाएगी, राष्ट्र स्तर पे की जाएगी, आप सबकी सहभागिता उसके अंदर जरूरी होगा। प्लीज आप भी अपने आप को मेंटली तैयार रखें।
मैं तमाम ऐसे सभी पूर्व सैनिक संगठनों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक भी जो इस महासंघ से दूर हैं, कृपया सहमति जताएं, पूर्व सैनिकों के हित के अंदर आगे आएं और इस महासंघ को बड़ी ताकत प्रदान करें। जो ये 11 महासंघ संघ फ्रंट फेडरेशन आए थे, इनके अलावा औरों से भी हमारी बहुत सारों से संपर्क चल रहा है। उन सभी से भी रिक्वेस्ट है कि वो भी आगे आएं और आपके संपर्क में है तो आप भी उनसे संपर्क करके उनको जोड़ने का कोशिश करें। इसी के अलावा जो भी बुद्धिजीवी purvsainik ये बेतरतीब और बिखरे हुए आंदोलन से परेशान हैं और बार बार कह रहे थे कि सब एक मंच पे आ जाओ, साथियों, आप सभी के आह्वान के ऊपर, आप सभी की अपील के ऊपर लाखों पूर्व सैनिकों का प्रतिनिधित्व करने वाले इन 10-11 महासंघों ने एक संकेत दिया है कि हम आपकी अपील का स्वागत करते हैं और कल उसको इन्होंने प्रत्यक्ष के तौर पर दिखाया भी एक मंच पे आकर के। आपसे गुजारिश है कि आगे भी आप इसी तरीके से अपने सुझाव देते रहें, जिससे कि ये महासंघ सही दिशा में चले और हमारे उद्देश्यों की पूर्ति कर सके। साथियों, स्वाभाविक है, ये हमेशा रहा, मैं पहले भी बोलता रहा हूं कि हर पवित्र कार्य को भंग करने के लिए कुछ शक्तियां हमेशा तैयार रहती हैं, वो अब भी रहेंगी और आज भी हैं। कुछ एक व्यक्ति ऐसे हैं कि आपके उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बनाए जा रहे इस पवित्र महासंघ को किसी भी तरीके से एक ना होने दिया जाए, और शायद आप भी कई जगहों के ऊपर डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इस चीज़ का एहसास कर रहे होंगे। लेकिन अब क्योंकि 20-25 लाख purvsainik इस महासंघ के साथ जुड़े हुए हैं, शायद वो गलत आदमियों के मंसूबों को पूरा नहीं होने देंगे और हम purvsainik और वीर नारियों के हित के अंदर एक अच्छा कार्य करने के लिए आगे बढ़ेंगे और अवश्य ही सफल भी होंगे। तो जो इस प्रकार की जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं, नेगेटिव एलिमेंट्स हैं, प्लीज उनसे दूर रहें, उनके अफवाहों से सावधान रहें और अपनी सकारात्मक सोच को रखते हुए इस मुहिम को आगे बढ़ाने में सभी ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग करें। पुनः मैं जुड़ चुके सभी संगठनों से, महासंघों से, फेडरेशन से निवेदन करता हूं कि जल्दी से जल्दी कृपया गवर्निंग बॉडी के लिए अपना अपना नाम भेज देवें, जिससे जल्दी ही उनकी मीटिंग बुला करके और हम आंदोलन की अगली रणनीति बना सकें। जय हिंद, जय भारत। अर्जुन सिंह राठौड़।